हेलो एवरिवान आप सबका स्वागत है नए वीडियो में हैपी समर्स समर में स्किन का ध्यान रखना बहुत ही डिफिकल टास्क होता है एक तो हम लेजी हो जाते हैं और दूसरा गर्मी बहुत परिशान करती है इसलिए हमारी स्किन धीरे धीरे खराब होने लगती है आज मैं मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगी जो आप डेली अल्मोस कर सकते हैं ज्यादा इंग्रेडियंट मिलाने से यह होता है कि कभी कभार हम एक दो बार तो कर लेते हैं पर फिर आलस आ जाता है फिर वहीं स्टॉप हो जाता है काम इसलिए बहुत ही इजी तरीका है उसको हमाटर लीजे और ग्रेट करने के बाद उसका जूस निकाल लीजे ऊसमें निवु मिला लीजे बस हो गया इसे लगाके 15 मिनट छोड़ दीजे अपने स्किन पर और उसके बाद वश कर लीजे लेकिन ध्यान रहे कि आप फेस्वास ना यूज़ करें बस इतना ही करना है और अच्छे प्रोड़क्स का इस्तेमाल करते हैं डॉक्टर से ट्रेटमेंट भी लेते हैं खुबसूरती केवल एक रात में तो मिलती नहीं है और इस भागदौर की जिंदगी में त्वचा का ख्याल रखना एक बहुत ही डिफिकल्ट टास्क है स्किन को नेच्रल वे में किस तरह शाइन हम बनाए रखें जिंदगी भर बनाए रखें एवर ग्रीन तो उसके लिए इसको आप अगर यूज करें डेली तो कोई बड़ी बात नहीं है मतलब बड़ा काम नहीं है आप कर सकते हैं और इससे आपको नेच्रल वे में अंदर से ग कर दीजे 15 मिनिट के बाद और कोई फेस वास नहीं यूज करना है इसलिए इसको एक हैबिट बना लीजे कि जैसे हमें ब्रश करना है वैसी इसको भी लगाना है एक इसमें टमाटर है जो यूज हुआ है इसमें लैकोपीन होता है जो कि पिग्मेंटेशन को बढ़ने से रो मिला के मतलब दोनों के जूस को मिला के ही लगाना है तब ही कुछ लाब होगा ये एक पेस्ट जैसा जेल टाइप बन जाएगा और आप इसे लगा के रखे आदे घंटे बाद अराम से निकाल लेजे वाश कर लेजे नौर्वल वाटर से कोई समस्या नहीं है और ये एक अब आपको आराम से इसे लगा सकते हो और ज्यादा कठिन गाम में है कि हम किये मिलाएं वह मिलाएं करके लेजी हो जाते लेकिन ये सरफ दो इंग्रेडिन्स मिलाना है और बस लगाना है एक टिप और बताऊंगी कि डेली आप एक ग्लास केरट या गाजर का जूस पीजे अंदर से और बढ़िया निभार आएगा देखे ये रेडी हो गया इसे आप लगाईए और फर्क देखे हफते भर में आसा करती हो आपको ये बहुत पसंद आएगा प्लीज लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे और शेयर भी कीजे ताकि औरों के भी काम आए क्योंकि ये ब हैं क्योंकि इससे लाइकोपिंट डारिक्ट भी मिलेगा आसा गरती हो पसंद आएगी आपको ये जानकारी और फिर मिलते हैं तब तक ख्याल रखेगा अपना तब तक के लिए थैंक्यू फॉर वाचिंग बाई बाई